नमस्कार welcome you to study IQ. मैं हूं prashant dhawan। Now recently हमने ये देखा है कि चाइना के डेट ट्रैप में जब एक देश आ जाता है और जब चाइना अपना इन्फ्लुएंस वहां पे जमा लेता है, तब किसी भी और कंट्री की कंपनी का एंटर हो पाना उस देश में बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है। इधर आप देख पाओगे अडानी को हमारा देश छोड़ना पड़ेगा, इस बात को लेकर स्ट्राइक हो गई Kenya के मेन एयरपोर्ट पे। बहुत सारी फ्लाइट्स डिले करनी पड़ी, बहुत ज्यादा केओस मच गया। और यूट्यूब पे भी आप देखोगे बहुत सारे लोगों ने इस पर वीडियो अपलोड करी है। ये एक्चुअली जो अफ्रीका का न्यूज नेटवर्क है उन्होंने दिखाया है कि किस तरीके से कुछ लोग वॉयलेंस पे उतर आए थे, पूरे एयरपोर्ट को घेर के लोगों ने प्रोटेस्ट किया और इन लोगों का मुद्दा यही था, अडानी मस्ट गो, अडानी को बाहर निकालो। Now personally आप अगर मुझसे पूछें, मुझे लग रहा था कि ये जो इशू है ना, ये आज से कुछ दिन पहले ही खत्म हो गया है, अब मामला चला गया है कोर्ट में, अब लोग इन्वॉल्व नहीं होंगे। मगर ये सब देखकर साफ-साफ एक आइडिया ये हो रहा है कि चाइना दूर से इन्फ्लुएंस कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि अडानी ग्रुप को कहीं से भी एंट्री ना मिल जाए Kenya में। Now discuss करते हैं ये टॉपिक, बहुत ही इंटरेस्टिंग एक जियोपॉलिटिकल केस है, इसमें आप समझ पाओगे। काफी बार लोग कहते हैं ना कि जिस तरीके से चाइना ले लेता है लीज पर एयरपोर्ट या पोर्ट निन्यानवे साल के लिए, तीस साल के लिए, पचास साल के लिए, हम क्यों नहीं करते? जब हमारी कंपनीज ऐसा करने का प्रयास करती हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं और ये प्रॉब्लम्स आती भी क्यों हैं, ये मैं आपको बताऊंगा इन डिटेल। Now सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख पाओगे मैप में ये है हमारा प्यारा भारत, और इंडिया से आप अगर जाओगे वेस्ट की तरफ तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा बहुत ही बड़ा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, और अफ्रीका का एक बहुत ही फेमस देश है Kenya. यहाँ पर आप देख पाओगे सोमालिया जो अपने आप में बहुत ही फेमस है नेगेटिव रीजन की वजह से, उसके बिल्कुल साथ में आपको मिलेगा Kenya. राजधानी है Kenya की नैरोबी, पांच करोड़ चालीस लाख की आबादी है, मेजॉरिटी पॉपुलेशन यहाँ पर फॉलो करती है क्रिश्चियन फेथ। और आप नोट कर पाओगे एक बहुत ज़्यादा अच्छी लोकेशन पे ये देश है, इनकी बहुत बड़ी कोस्ट लाइन है, उपजाऊ ज़मीन है और लेक विक्टोरिया का पानी ये लोग एंजॉय करते हैं। नाउ ये कंट्री देखिए ठीक ठाक तरीके से ग्रो कर रहा था, मगर अचानक से चाइना की सरकार ने यहाँ पर इंटरवेंशन करनी स्टार्ट कर दी और यहाँ के पॉलिटिशियंस को अपनी तरफ करके इस देश को, पूरे देश को बहुत बड़े डेट ट्रैप में फंसा दिया। जी हाँ, आज के समय Kenya एक बहुत बड़े डेट ट्रैप में आ चुका है। चाइना का जो टोटल डेट है आज के समय Kenya पर, इसकी कोई एग्जैक्ट एस्टिमेशन आपको मिलेगी नहीं, मगर कई रिसर्चर्स ये मान के चलते हैं कि करीब छह बिलियन डॉलर का डेट Kenya ने उठा रखा है फ्रॉम चाइना। और यहाँ पर हुआ क्या कि इन्होंने इतने ज्यादा हैवी इंटरेस्ट रेट पर यह लोन लिया था कि चाइना का लोन चुकाने के लिए काफी बार इनको आईएमएफ से और सोर्सेज से और ज्यादा लोन लेना पड़ा, जिसकी वजह से टोटल डेट जो Kenya आज के समय ले बैठा है ये 80 बिलियन डॉलर्स का है। और अगर यहाँ पे आपका सवाल ये है कि अच्छा अगर Kenya इतने ज़रा डेट में आ चुका है तो पक्का कोई ना कोई इनका पोर्ट, फॉर एग्जाम्पल इधर आप देख पाओगे मोम्बासा पोर्ट बहुत अच्छी लोकेशन है, प्रॉपरली कनेक्टेड है इनकी कैपिटल से नायरोबी में।
ये जो पोर्ट है ये तो चाइना ले गया होगा लीज पर निन्यानवे साल के लिए या फिर लामू पोर्ट, तो इसका आंसर है नहीं। Kenya ने सरप्राइजिंगली अभी तक अपनी कोई भी इंपॉर्टेंट ज़मीन या फिर इंपॉर्टेंट पोर्ट या एयरपोर्ट ये चाइना को निन्यानवे साल या पचास साल के लिए लीज पर नहीं दिया है। बीच में रिपोर्ट्स आई थी कि मोम्बासा पोर्ट, जो भी मैंने आपको दिखाया मैप पर, ये चाइना ले लेगा अगर Kenya डिफॉल्ट कर गया अपने डेट पर। मगर Kenya की सरकार ने बार बार दुनिया को ये कहा है कि चिंता की आवश्यकता नहीं है, कल को अगर ये डिफॉल्ट कर भी जाते हैं, चाइना का लोन रीपे नहीं कर पाते, उस केस में भी चाइना पूरे पोर्ट पे कब्जा नहीं कर लेगा। नाउ देखो, ये जो स्टेटमेंट है Kenya की सरकार की, एक बार को आप ये भी कह सकते हैं शायद अपने लोगों को शांत करने के लिए ये कह रहे हैं, बट आप अगर फाइनेंशियल टर्म्स में देखो, अगर आप फाइनेंशियल मार्केट, फाइनेंशियल हिस्ट्री में देखो, जब आप एक डेट पे नहीं कर पाते किसी प्रोजेक्ट का, तो वो प्रोजेक्ट 90% केसेस पे आपको लीज पर देना ही होता है। तो अभी के लिए तो देखिए Kenya की सरकार बहुत ज़्यादा कॉशियस है ताकि इनकी जनता को ये ना लगे कि इन्होंने देश की संपत्ति गंवा दी है। और इसका एक रीज़न मैं आपको बता दूं, Kenya में ना एक बहुत स्ट्रॉन्ग आपको नेशनलिज्म मिलेगा, देश प्रेम यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। Kenya के लोग अपनी केनियन आइडेंटिटी पर बहुत ज़्यादा प्राउड फील करते हैं और सरकार भी ये बात फील करती है कि कल को अगर न्यूज़पेपर्स पे ये हेडलाइन आ गई कि पोर्ट चला गया, चाइना ने ये पोर्ट ले लिया। और देखो चाइना ना काफ़ी हद तक अब बदनाम भी हो चुका है इस चीज़ को लेकर कि जिस तरीके से इन्होंने श्रीलंका का हम्बनटोटा पोर्ट कब्जाया था, कई और पोर्ट एयरपोर्ट ये कब्जा चुके हैं। ये चाइना का टैक्टिक होता है, डेट ट्रैप टैक्टिक। तो आज के समय चाइना जितना एक्सपोज अब हो चुका है ना, तो अब कोई भी गवर्नमेंट चाहती नहीं है कि इस स्टेज पे आके 2024 में आके वो एक डेट ट्रैप में फंस जाए और एक पोर्ट या फिर एयरपोर्ट गवा दे, लोग माफ नहीं करने वाले उस केस में। अब यहाँ पे आप एक सवाल पूछ सकते हैं, मगर अडानी ग्रुप की एंट्री कब होती है? देखो बैक स्टोरी आपको बताना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तब आप समझ पाओगे कि अडानी ग्रुप की एंट्री यहाँ पर होती भी कैसे है। देखिए Kenya की सरकार काफी हद तक प्रेशर फेस कर रही थी लोगों का कि चाइना को तो आप अभी के लिए लीज पर कुछ नहीं दोगे, ना सिर्फ लोगों का, यूएस का भी प्रेशर था। तो इन दी एंड देखिए कहीं ना कहीं से इनको पैसा तो चाहिए था, तो Kenya की सरकार ने यह सोचा कि इनकी राजधानी के पास ना एक बहुत ही बड़ा एयरपोर्ट है, इधर आप देख पाओगे जोमो केन्याता इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इधर आप देख पाओगे यहाँ पर ये इसकी बहुत बड़ी स्ट्रिप है, ये यहाँ पे आप देख पाओगे ये है वो एयरपोर्ट, काफी बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, Kenya का सबसे आप कह सकते हैं इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट है। नाउ अडानी और Kenya की सरकार ने बातचीत ये करनी शुरू कर दी कि 1.85 बिलियन डॉलर्स की डील करते हैं। अडानी ये पैसा देगा Kenya की सरकार को, उसके बदले में 30 साल के लिए, जी हाँ 30 साल के लिए ये पोर्ट हो जाएगा अडानी एयरपोर्ट्स होल्डिंग लिमिटेड का। और अगर आप सोच रहे हैं कि अडानी ये क्यों करना चाहेगा, देखिए क्लियरली अडानी को यहां पर दिखा पोटेंशियल कि अगर इनको ये एयरपोर्ट मिल जाता है तो इस एयरपोर्ट से ये इतना पैसा कमा लेंगे कि 30 साल में जो यहाँ पर ये पे कर रहे हैं 1.85 बिलियन डॉलर्स, ये अमाउंट भी निपट जाएगा और साथ ही साथ अडानी प्रॉफिट भी कमा लेगा। नाउ जैसे ही इस डील को लेकर रिपोर्ट सामने आई, पहले तो देखिए Kenya का जो हाई कोर्ट है वो रास्ते में आ गया और इस कोर्ट ने इस डील को कर दिया ब्लॉक, ये कहकर कि देखो ये जो डील है इससे Kenya का कुछ फायदा होगा नहीं। एक प्राइवेट कंपनी को Kenya का सबसे बड़ा एयरपोर्ट आप अगर दे देते हो तो सबसे पहली बात नौकरियां जाएंगी, ये ऑब्वियस बात है। देखिए जब एक प्राइवेट कंपनी एंटर करती है सबसे पहले तो वो जॉब कटिंग देखती है कि कहाँ पे हम कम वर्कर से ज़्यादा काम निकलवा पाएँ तभी प्रॉफिट आएगा, नहीं तो आप अगर सैलरीज बांटते रहोगे तो obviously you will not be able to make a profitable business. Kenya के कोर्ट ने ये बात उठाई कि लोग भी कंसर्न है, ये जो एयरपोर्ट है Kenya की प्राइड के लिए, Kenya की स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये डील ब्लॉक हो गई। और अब हम देख रहे हैं कि कई लोग जो एयरपोर्ट्स में काम करते हैं, कई वर्कर यूनियन के लोग ये ऑल टुगेदर कह रहे हैं कि कल को ऐसा ना हो जाए कि कोर्ट में कुछ दलील प्रस्तुत करके अडानी वापस ये जो इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट है ये अपने पास ले ले तीस साल के लिए। तो अब अच्छे से प्रोटेस्ट हो रहा है एयरपोर्ट के आसपास और लोग डिमांड कर रहे हैं कि ऑल टुगेदर अडानी को ही देश से बाहर निकाल दो, इंश्योर करो कि कल को हमारा एयरपोर्ट या फिर कोई और प्रोजेक्ट एक प्राइवेट कंपनी के हाथ नहीं जाएगा। नाउ मुझे लग रहा है कि डेफिनेटली इसमें कहीं ना कहीं चाइना का एक इन्वॉल्वमेंट है। आप देखोगे ग्लोबल टाइम्स ने इस पर एक प्रॉपर आर्टिकल भी पब्लिश किया है कि केनियन एविएशन वर्कर स्ट्राइक, इन्होंने हड़ताल कर दी over planned airport leasing to Indian company. देखो चाइना का मैं समझ सकता हूं, इनको बहुत गुस्सा आया होगा जब अडानी ग्रुप पिक्चर में भी आया कि अभी तक देखिए चाइना कुछ यहाँ पर लीज पर ले नहीं पाया, इंडियन कंपनी उससे ज्यादा आगे आ रही है। और एक बार को आप कह सकते हैं चाहे अडानी ग्रुप की जो इंटेंशन है वो प्योर हो, वो चाहते नहीं कि यहाँ पर डेट ट्रैप बना के बाद में you know एक मिलिट्री बेस बना दो किसी जगह को, कुछ उनकी खराब इंटेंशन थी नहीं, मगर ये एक डिसएडवांटेज इंडियन कंपनीज को फेस करना पड़ेगा क्योंकि चाइना ने ना इन्वेस्टमेंट्स जो आती हैं फ्रॉम एशियन कंट्रीज, इन पर बहुत बड़ा आप कह लो एक क्वेश्चन मार्क लगा दिया है। अब आज के समय ना सिर्फ चाइना से इन्वेस्टमेंट्स, इवन इंडियन कंपनीज को भी ना चाइना की वजह से लोग शक की नज़र से देखते हैं कि ये भी चाइना की तरह तो हमें डेट ट्रैप में नहीं फंसा देंगे, इवन तो इंडिया ने कभी ऐसा किया नहीं है। और ये हमारा डिसएडवांटेज है कि चाइना ये सब हमसे कई साल पहले करता गया और हम काफ़ी लेट हो गए। कई कंट्रीज़ में देखिए, फॉर एग्जांपल Kenya की अगर मैं बात करूं, दसियों साल से यहाँ पर चाइना के डेट ट्रैप की चिंता बनी हुई है, इनके लोग काफ़ी चिंतित हैं। तो ऐसे कंट्री में ना कोई भी और फॉरेन कंट्री आने की कोशिश करेगी, उनकी कंपनी भी एंटर करने की कोशिश करेगी, तो लोग ऑब्वियसली शक की नज़र से देखेंगे। तो इंडियन कंपनीज ये सब काम अगर आज से काफ़ी साल पहले करती तो शायद ये प्रॉब्लम्स ना आती। तो Kenya का देखिए केस अभी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो चुका है।
बट अफ्रीका में अभी बहुत सारे देश और हैं जहां पर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं। इंडियन कंपनीज 10 साल के लिए, 20 साल के लिए यहाँ पर पोर्ट, एयरपोर्ट ये ले सकती है लीज पर, इससे कमा सकती है प्रॉफिट। और ऑब्वियसली इससे इंडिया को फायदा ये होगा, हमारी सरकार को मिलेगा इससे टैक्स जो अल्टीमेटली लोगों पे ही खर्चा जाता है। तो Kenya का केस देखो, अभी काफी हद तक मैं कहूंगा कि डन एंड डस्टेड है। मुझे लगता नहीं है कि इसमें कुछ और ज्यादा अब हो पाएगा। एवरीथिंग इज ब्लॉक्ड, कोर्ट रास्ते में आ चुका है, लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। मगर मैं आपको ये बता दूं, अफ्रीका के पूरे कॉन्टिनेंट में अभी बहुत सारी आपको ऐसी न्यूज़ देखने को मिलेगी जहां पर चाइना की सरकारी कंपनीज और प्राइमरली अडानी ग्रुप ये आपस में भिड़ रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स के लिए। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में किस कंट्री ने कहा है कि हम लोग जॉइंट नेवल और एयर ड्रिल्स करेंगे, युद्ध अभ्यास करेंगे रशिया के साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज में जिसका नाम है नॉर्दर्न यूनाइटेड 2024। इस युद्ध अभ्यास को लेकर यूएस, जापान बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। आपको बताना है कि कौन सा देश रशिया के साथ ये युद्ध अभ्यास करेगा। ये है यहाँ पे आपकी options, China, Iran, North Korea या फिर इंडिया। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही उत्तर क्या है। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि स्टडी आईक्यू को 10 साल हो चुके हैं। जी हाँ, 10 साल बेमिसाल, और इसको सेलिब्रेट करने के लिए स्टडी आईक्यू की मेगा 69% discount सेल हो चुकी है एक्टिव। नाउ ये सेल अब तक की मैं कहूंगा सबसे स्पेशल सेल है, क्योंकि यहाँ पे आपको पहली बात तो मिल रही है डबल VALIDITY, मतलब कि अगर आपका कोर्स एक साल का है दो साल का हो जाएगा, और साथ ही साथ एक मेगा discount जो आज से पहले स्टडी आईक्यू में देखा नहीं गया था। Literally we are celebrating with all of you. पांच दिन तक ये सेल चलेगी, ग्यारह तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक। तो आपके पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। आपको करना क्या है, सिंपली जाइए वीडियो के कमेंट सेक्शन में और यहाँ पे आपको ये लिंक दिख जाएगा UPSC GS Foundation 2025 Pratigya batch का, और इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं स्टडी आईक्यू का लाइव यूपीएससी कोर्स, जहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं। और साथ ही साथ ऐसा नहीं है कि लाइव क्लास आपने मिस कर दी तो आपका लेक्चर मिस हो गया, प्री रिकॉर्डेड क्लासेस भी आपके लिए ऑब्वियसली अवेलेबल होगी यहाँ पर। और यूजुअली इस कोर्स में आपको मिलते थे अट्ठारह महीने कि अट्ठारह महीने की आपको यहाँ पर मिलेगी VALIDITY। इस सेल के अंडर यहाँ पे आप देखोगे अट्ठारह प्लस अट्ठारह टोटल छत्तीस महीने की VALIDITY यहाँ पे आप करोगे एंजॉय। और साथ ही साथ प्राइसेस ये ऑलरेडी काफ़ी कम है, बट ये भी पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड डालिए PD10 और प्राइसेस और भी बहुत ज़्यादा गिर जाएंगे। बेसिकली आप हर महीने के छः सौ रुपये पे कर रहे होंगे बस, और आप घर बैठ के यूपीएससी एग्जाम की कर सकते हैं preparation. So use the code PD10 and save money. याद रखिएगा ये सेल कुछ ही दिन के लिए है। Make the best of it, use the code PD10 and start your UPSC journey. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.